Madhya Pradesh के खरगोन में फिर एक बार लॉकडाउन जैसी स्थिति बन रही है। यह लॉकडाउन शासन और प्रशासन ने नहीं लगाया है, शहर में मुस्लिम समाज के उलेमाओं ने लगाया है। दरअसल शहर के उलमाओं ने मुस्लिम समाज में होने वाले निकाह को लेकर पहल करते हुए इस्लाम के खिलाफ शादियों में होने वाले खुरापात और फिजूल खर्ची पर कई तरह की पाबंदियां लगाई हैं, जिसके बाद अब जिस भी परिवार में निकाह होगा वहां डीजे, बैंड बाजा, नाच गाना सहित फटाके फोड़ने पर पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। इसके अलावा निकाह अब सिर्फ मस्जिद में ही पढ़ाया जाएगा। उनका मानना है कि इस्लाम इन सब की इजाज़त नहीं देता, जो भी इन फैसलों के खिलाफ जाएगा उसका निकाह नहीं पढ़ाएंगे। शहर के तंजीम अध्यक्ष मुफ्ती मुसअब जिलानी ने कहा कि निकाह अजीम सुन्नत है, लेकिन समाज में निकाह के दौरान खराबियां आ गई हैं, जिन्हें दूर करने के लिए तीन अहम फैसले लिए गए हैं। फैसलों के खिलाफ कोई भी अर्जी करता है तो उसके लिए सूरा भी बनाई गई है। आपको बता दें कि समाज के अधिकांश लोगों ने इस फैसले का स्वागत किया है। समाज के अब्दुल हामिद, मोहम्मद अशफाक, सज्जाद खान और आदिल हुसैन ने कहा कि फैसले का समर्थन करते हैं। हर काम शरीयत के हिसाब से होना चाहिए, सादगी भरे निकाह ही सक्सेस होते हैं। फैसले से गरीब लोगों को राहत मिलेगी।
शादी के मौके पर चाहे घर पर हो, अगर डीजे बजाया जाएगा या बारात में डीजे लेकर आए आएंगे या पटाखे फोड़े जाएंगे या आतिशबाजी की जाएगी, तो फिर शहर के तमाम उलमा ने इस पर मशवरा किया कि वहाँ पर शिरकत ही नहीं करेंगे, वहाँ पर दावत में शरीक भी नहीं होंगे। एक फ़ैसला तो ये हुआ। दूसरा फ़ैसला ये लिया गया कि अगर वो इस तरह की हरकत करते हैं और अगर समझाने से बाज़ आ जाते हैं वो, तो फिर तो कोई मसला नहीं है, लेकिन नहीं बाज़ आते समझाने से तो फिर जितने निकाह पढ़ाने वाले हैं, उलमा हैं, मुफ्तियान किराम हैं, ये फिर उस शख्स का निकाह नहीं पढ़ाएंगे। और फिर ये भी तय हुआ कि बाहर से भी किसी को आकर पढ़ाने की इजाज़त नहीं होगी। और तीसरा फ़ैसला ये लिया गया कि निकाह ये मस्जिद ही में पढ़ाए जाएंगे, घरों के सामने दीगर जगहों पर वहाँ पर निकाह नहीं पढ़ाएंगे।
क्या नाम लिखते हैं?
मोहम्मद मुसअब जिलानी, सदर तंजीम उलमा वफ़ा, शहर Khargone.
ये सही, यही होना चाहिए। घरों पे जो बाजे बजा रहे हैं, नाच गाना हो रहा है, उस पर भी बैंड लगना चाहिए।
गलत को गलत ही बोलेंगे नहीं, गलत है वो। क्या शरीयत के हिसाब से काम ही नहीं हो रही है।
मतलब जो फैसले आए हैं उनका आप बिल्कुल सम्मान करते हैं।
हाँ। बिल्कुल सही है, कोई गलत थोड़ी है।
कि आपके यहाँ भी शादी वादी हो रही है?
हाँ, हमारे यहाँ पे भी, हमारे यहाँ पे भी हो रही है ना शादी, बाकी कोई कुछ भी नहीं, साधारण।
कुछ भी नहीं,
बिल्कुल जो फैसला आया बिल्कुल सही है। हर काम जो है शरीयत के हिसाब से होना चाहिए और मस्जिदों में निकाह होना चाहिए। हमारे शादी ब्याह में सादगी आना चाहिए। जैसे हमारे आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है उनके तरीक़ों पर चलना चाहिए और उसी में ही हमारा फ़ायदा है और उसी में ही बरकत।
बिल्कुल सही है वो तो। उलमा इकराम जिन्होंने जो फ़ैसला लिया है वो शरीयत की रोशनी में ही फ़ैसला लिया है और उलमा इकराम जो हमारे रहबर है, हमारे गाइड हैं, जैसे वो कहते हैं हमको वैसे ही चलना है। क्योंकि हमारे हदीस के मफ़हूम में आता है कि उलमा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबियों के वारिस हैं, तो हमको उनकी बात को मानना पड़ेगा। हर मुसलमान का फ़र्ज़ बनता है कि उलमा इकराम की बात को मान के चले और उनकी बात को मानने में ही हमारा फ़ायदा है।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।